दोस्तों, हमारे जीवन में अगर कुछ अस्थाई है तो वो है परिवर्तन, और परिवर्तन तो खुद ही अस्थाई नहीं होता है। यानी कि समुद्र की तरह हमारा जीवन एक प्रवाह है, इसमें लहरें उठती हैं और बैठती रहती हैं। आपको एक योद्धा की तरह अपने जीवन में आने वाले उतारों और चढ़ावों का स्वागत और सामना करना चाहिए। यही एकमात्र रास्ता है जीवन को जिंदा दिली से जीने का। तो समुद्र की लहरों की तरह हमारे जीवन में कुछ भी स्थिर नहीं रहता, इसलिए जो आता है उसका सम्मान करें, जो जाता है उसको छोड़ें, उसको जाने दें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। आज 28 अगस्त है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। तो सबसे पहले बात करते हैं UP VDO re exam date के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन पदों पर ग्राम विकास अधिकारी भर्ती का विज्ञापन 2018 में जारी हुआ था। इसमें 13 लाख के आसपास छात्रों ने फॉर्म भरा था और इसकी परीक्षा भी हो चुकी थी, लेकिन अब इसकी पुनः परीक्षा होने वाली है। और ये बात बिल्कुल कंफर्म हो चुकी है कि यूपी में जो यूपी ट्रिपल एस सी की वीडियो की परीक्षा है उसका री एग्ज़ाम होना बिल्कुल तय है। तो अभ्यर्थी यहाँ पर मांग कर रहे हैं कि इस परीक्षा का आयोजन भी शीघ्र ही कराया जाए, लेकिन क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि अभी जो है पीटी की परीक्षा होनी है अक्टूबर के मध्य में, तो अब ये जो परीक्षा होगी वो नवंबर या दिसंबर में ही पॉसिबल हो पाएगी। हालांकि जो अभ्यर्थी हैं वो जीतोड़ प्रयास कर रहे हैं कि वीडियो की जो पुनः परीक्षा है वो अतिशीघ्र हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 29 अगस्त को छात्रों द्वारा एक ज्ञापन अभियान चलाया जाएगा अबाउट की, अ, वीडियो परीक्षा की पुनः परीक्षा कर लीजिए कि वीडियो की जो पुनः परीक्षा है उसका डेट यूपी ट्रिपल एस सी जल्द से जल्द घोषित कर दे। यहाँ पर देखिए दो सवाल हैं। कुछ लोग सवाल पूछते हैं कि क्या वीडियो की परीक्षा में जो अभ्यर्थी पिछली बार नहीं बैठे थे वो इस बार परीक्षा दे पाएंगे? इसका जवाब आता है यस। आपने अगर फॉर्म भरा था, पिछली बार आपने परीक्षा दी या नहीं दी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आपने अपना फॉर्म भरा है तो आप परीक्षा दे पाएंगे। तो ऐसे अभ्यर्थी जो वीडियो की परीक्षा में जिन्होंने आवेदन किया था वो लोग फॉर्म भर सकते हैं और इस परीक्षा को क्रैक करना भी आसान होगा। मामला 2018 का है, अब तक जितने भी मेधावी रहे होंगे उनमें से कई लोग चयनित भी हो चुके होंगे। दूसरी बात ये कि नए अभ्यर्थी इसमें आएंगे नहीं, क्योंकि जो नए कंपटीटर हैं वो इसमें शामिल नहीं हो रहे हैं। पदों की संख्या भी काफ़ी शानदार है, उन्नीस सौ तिरपन लगभग 2000 के आसपास पद हैं। तो अगर आप तैयारी करें प्रॉपर तरीके से तो आसानी से इस परीक्षा को आप क्रैक कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से परीक्षा आसान रहेगी, क्योंकि वर्तमान समय में जो परीक्षा एजेंसी क्वेश्चन पेपर बना रही है उसका लेवल आप देख ही रहे होंगे कि बहुत टफ पेपर, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आता है।
और इसके साथ साथ बहुत सारे जो मेधावी हैं वो अब कहीं ना कहीं चयनित हो चुके होंगे, यानी कि बहुत सारे टैलेंटेड जो एस्पिरेंट होंगे वो परीक्षा में शामिल नहीं होंगे और नए एस्पिरेंट इसमें शामिल नहीं हो रहे हैं। तो मिला जुला कर ये जो चीज़ें हैं वो इस परीक्षा को आसान बना रही हैं आप लोगों के लिए, अगर आप इस परीक्षा को क्रैक करना चाहते हैं तो। इसके लिए प्रैक्टिस सेट अब आपको नियमित इसी चैनल पर उपलब्ध कराए जाएंगे और टॉपिक वाइज क्लास भी आज से स्टार्ट हो रही है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं AWES Army public school recruitment के बारे में, जहां पर पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी की पोस्ट हैं और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 25 अगस्त से 5 अक्टूबर तक लिए जाएंगे। सॉरी 5 सितंबर तक, अक्टूबर नहीं सितंबर तक, ठीक है। तो इसके लिए पूरी की पूरी जो क्राइटेरिया है कि यानी कि कौन कौन आवेदन कर सकता है, सिलेबस क्या होगा, उम्र सीमा क्या है, सीटेट की ज़रूरत है या नहीं है, नियुक्ति कहाँ पर होगी, कैसे होगी, सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करा दी है। ये वीडियो कल अपलोड किया गया था, इसको लगभग 8 से 10 हज़ार लोग देख भी चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो तुरंत जाकर देख लीजिए, आपके हर डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। वीडियो देखने के बाद जो प्रश्न बार बार पूछा गया है वो ये था कि जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं, ठीक है, अगर आर्मी पब्लिक स्कूल में आप अप्लाई कर रहे हैं तो जो पहला चरण है वो है ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट का, ओएसटी का। तो ओएसटी का सिलेबस मैंने आपको इस वीडियो में बता रखा है कि इसमें सिलेबस क्या होगा, प्राइमरी का या फिर टीजीटी का या फिर पीजीटी का। लेकिन अभ्यर्थी ये जानना चाहते हैं कि माध्यम क्या होगा, यानी कि जो परीक्षा होगी वो हिंदी में होगी या फिर इंग्लिश में होगी। तो दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप किसी विषयगत पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, जैसे हिंदी टीचर के लिए या फिर संस्कृत टीचर के लिए, तो आपका जो विषय होगा, जिस भाषा के लिए आप अप्लाई करेंगे उसी भाषा में क्वेश्चन पेपर होगा। लेकिन अगर आप अप्लाई कर रहे हैं अदर सब्जेक्ट के लिए, लाइक एज अगर आपने यहाँ पर आवेदन किया है सोशल साइंस के लिए, या फिर आप आवेदन कर रहे हैं फिजिक्स के लिए, या फिर केमिस्ट्री के लिए, या फिर अदर सब्जेक्ट के लिए, तो आपको आपसे जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो इंग्लिश में ही पूछे जाएंगे। ये बात आप लोग ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। तो पेपर ऑफ मीडियम जो होगा वो इंग्लिश रहेगा और परीक्षा की डेट भी नवंबर में आ चुकी है, 5 और 6 नवंबर। बाकी की जानकारी लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो से ले सकते हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और Telegram Channel पर, साथ साथ आपके चैनल पर उपलब्ध करवा दिया गया है। और यहाँ पर देखेंगे तो यूपीपीएससी की वही पुरानी कहानी है। यूपीपीएससी 2018 से ना तो नियमित तरीके से फाइनल आंसर की जारी करता है और ना ये बताता है कि कटआफ कितनी गई। और ये कहानी लगभग हर परीक्षा की है। परीक्षार्थी काफ़ी परेशान हैं, वो मांग कर रहे हैं कि जो पुरानी व्यवस्था थी जिसमें परीक्षा देने के बाद हर अभ्यर्थी की मार्कशीट आती थी, वो देख सकता था कि उसने किस सब्जेक्ट में और किस पोर्शन में कितने अंक हासिल किए हैं, कहाँ पर उसको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, कहाँ पर नहीं, और कट ऑफ कितना गया है, कितने अंकों से उसका चयन होते होते रह गया है, तमाम जानकारियाँ जो मिल जाती थी उसे। तो यूपीपीएससी ने ये व्यवस्था लगभग भंग कर दी है और अब इसे रिज्यूम कराने के लिए जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार मांग कर रहे हैं कि जिस प्रकार से पहले सब कुछ हो जाता है उसी प्रकार से वर्तमान समय में ये व्यवस्था पुनः लागू की जाए। हालांकि यूपीपीएससी ने कभी स्पष्ट रूप से कहा नहीं कि हम न तो कटआफ बताएंगे ना ही फाइनल आंसर की जारी करेंगे, लेकिन यूपीपीएससी ये काम करता भी नहीं है। तो यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं खासे परेशान हैं और मैं भी यही चाहूँ मैं भी यही चाहता हूँ कि जिस प्रकार से यूपीपीएससी की परीक्षाएं होती हैं, फिर उत्तरमाला आती है, फिर ऑब्जेक्शन लिया जाता है, तो उसके बाद फाइनल आंसर की भी आनी चाहिए और फिर जब रिजल्ट आ जाए तो उसी के साथ साथ कटआफ भी आना चाहिए। इससे काफ़ी सहूलियत रहेगी हर अभ्यर्थी के लिए अपना इवैल्यूएशन, अपना मूल्यांकन करने के लिए। और एनीवे देखते हैं कि इस पर जो है यूपीपीएससी क्या प्रतिक्रिया देता है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो कुछ सवाल मेरे मन में आते हैं और इसका जवाब पता नहीं किसके पास होगा किसके पास नहीं होगा। जैसे कि अगर देखा जाए तो पिछले कई सालों से ये खेल चल रहा है। लगभग हर परीक्षा, जब परीक्षा पूरी हो जाती है तो न्यूज़पेपर में आ जाता है कि पेपर आउट हुआ, पेपर आउट करने का प्रयास किया गया, इतने लोग पकड़े गए, छात्र पकड़े गए, मास्टरमाइंड पकड़ा गया, सॉल्वर पकड़ा गया, मैनेजर पकड़े गए। तो एक पुख्ता सिस्टम क्यों नहीं बना पाती है सरकार कि ऐसी घटनाएं फिर हो ही ना, इसकी पुनरावृत्ति क्यों ना हो। एक सक्षम सिस्टम है और काफ़ी सक्षम अधिकारी होते हैं, तो वो ये जो लपूझन्ना ही कहेंगे आप टाइप के जो टटपूजिए होते हैं जो कि इस पेपर की सूचिता में सेंध लगाने का प्रयास करते हैं, उनके साथ इतनी कड़ी कार्रवाई आखिर क्यों नहीं होती है कि ये लोग दोबारा से ऐसी हिम्मत ना करें। फिलहाल अभी यहाँ पर आप खबर देख रहे हैं, इसमें यही बताया जा रहा है कि नौ परीक्षार्थियों को हल कराया गया था पेपर। मामला लेखपाल भर्ती का है और इसमें आपने देखा था कि तमाम लोग पकड़े गए हैं, कुछ स्कूलों के मैनेजर भी पकड़े गए हैं और अब वो अभ्यर्थी भी टारगेट पर हैं जिनके नाम सामने आए हैं कि इन लोगों को नकल कराई गई थी। अब उनसे भी पूछताछ होगी। मिला जुलाकर स्थिति ये है कि एक कड़ी कार्रवाई की आवश्यकता बनती है ताकि ऐसे लोग अपना सर ही ना उठा सकें और मेहनत कश जो अभ्यर्थी हैं, जो ईमानदारी से परीक्षा की तैयारी करते हैं, उन लोगों का हक ये लोग छीन लेते हैं। तो फिलहाल तीन दिन पहले पकड़े गए नकल माफिया रैकेट में नैनी में तीन केंद्रों पर कुल नौ परीक्षार्थियों को पेपर सॉल्व कराए गए थे। यह तीनों उन्हीं प्रबंधकों के कॉलेज हैं जिन्हें एसटीएफ ने गिरफ्तार किया है। मामले की जांच पड़ताल में यह खुलासा हुआ है।
तो इस खुलासे के बाद पुलिस उन परीक्षार्थियों से पूछताछ की तैयारी कर रही है जिनके नाम सामने आए हैं। सूत्रों का कहना है कि इस बाबत मुकदमावादी एसटीएफ के इंस्पेक्टर की ओर से नैनी पुलिस को जानकारी दी गई है। बताया गया है कि जब गिरफ्तार तीनों अन्य कॉलेज प्रबंधकों से पूछताछ की गई तो उन्हें भी अहम जानकारी मिली है और इस प्रकार से अब आगे की जो कार्रवाई होगी देखते हैं कि क्या होता है। और इसी के साथ एक और बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। लखनऊ का एक राजेश चौहान है, ठीक है, ये तस्वीर आप देख रहे होंगे, राजेश चौहान, और पेपर छापने का इनका अपना एक इसका एक अपना प्रिंटिंग प्रेस है। और ये आदमी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश समेत कई प्रदेशों में प्रतियोगी परीक्षाओं के पेपर छापने का ठेका लेने वाली outsource company RMS techno solution का मालिक है। और इसने खुद एक्सेप्ट किया है कि उत्तराखंड की दो परीक्षाओं के पेपर इसने आउट करवाए और वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, राजेश चौहान ने देखते ही देखते 111 करोड़ रुपए मूल्य वाली दो कंपनियाँ खड़ी कर ली हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में भी इस कंपनी द्वारा कराई गई परीक्षाओं में धांधली के आरोप हैं। और चौहान ने स्नातक स्तरीय परीक्षा का पेपर दो करोड़ रुपए में यूपी के दलाल केंद्रपाल को बेचा था। केंद्रपाल ने यह पेपर आगे उत्तरकाशी के जिला पंचायत सदस्य हाकम सिंह रावत को बेच दिया। बदले में मिला पैसा केंद्रपाल ने चौहान के कई रिश्तेदारों के जरिए उस तक पहुंचा दिया। यह राज खुद केंद्रपाल ने एसटीएफ के सामने उगला है। देर रात हुई पूछताछ के बाद एसटीएफ ने राजेश चौहान को गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ में चौहान ने कबूल किया है कि सचिवालय रक्षक भर्ती परीक्षा का पेपर भी उसी ने लीक कराया था। तो अभी तो दो इसने एक्सेप्ट किया है, पता नहीं क्या एक्चुअल में क्या सीन रहा होगा, ये तो अभी जांच के बाद ही पता चलेगा। यहाँ पर एक सवाल उठता है कि बात उत्तराखंड की हो, उत्तर प्रदेश की हो या फिर मध्य प्रदेश की हो, सरकार को विचार करना चाहिए कि इनका अपना खुद का पेपर छापने का एक एजेंसी, एक प्रेस होना चाहिए। आखिर ऐसे लोगों की सहायता ही क्यों ले जो बिल्कुल मतलब ये लोग एक तो प्राइवेट होते हैं और इनकी ईमानदारी पर क्या कहें, ये तो आप देख ही रहे हैं कि शक करें या ना करें। तो यहाँ पर सारी चीज़ें बहुत ही गंभीर है और इस पर जो है एक बार विचार करने की आवश्यकता है ताकि ऐसी घटनाओं की बार बार जो पुनरावृत्ति हो रही है वो ना हो सके। लखनऊ का प्रिंटिंग प्रेस का हमारी पर्चा लीक में गिरफ्तार, कई अखबारों में ये न्यूज़ आज आप देख पाएंगे। और केंद्र पर रजिस्ट्रेशन के बाद प्रवेश परीक्षा लगभग आज से 10 साल पहले एमबीए और एमसीए का ज़बरदस्त क्रेज हुआ करता था, लेकिन आज स्थिति ये है कि एमबीए और एमसीए के लिए ढूंढे लोग नहीं मिल रहे हैं। और यही स्थिति आपके डीएलएड के लिए भी है कि सीटों के बराबर भी आवेदन नहीं आते हैं। तो फिर तो प्रवेश परीक्षा का कोई मतलब यहाँ पर बनता नहीं है।
ठीक है, लेकिन फिर भी प्रवेश परीक्षा कराई जा रही है। तो यहाँ पर सिस्टम भी जानता है कि उसके पास अभ्यर्थी नहीं आने वाले हैं, तो एक नया सिस्टम भी लागू किया गया। उसमें ये था कि जो लोग फॉर्म नहीं भर पाए थे वो लोग परीक्षा केंद्र पर पहुँचे हैं तो तुरंत ही उनका फॉर्म भराया गया और उनको प्रवेश परीक्षा में बैठने की अनुमति मिल गई। इस प्रकार से ये सारी चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। और ये जो मामला है एम बी एम सी वाला, ये यूपी का जो राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय है उसी से जुड़ा हुआ है। यानी कि उसको भी अब बच्चे जो है ढूंढे नहीं मिल रहे हैं एम बी ए और एम सी ए पाठ्यक्रम के लिए। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी अपडेट। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दें। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।